Hello everyone, Nishat's food magic में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मैं kadhai paneer की रेसिपी। तो ढेर सारी वेजीज़ के साथ ये काफ़ी अच्छी बन के तैयार होती है सब्ज़ी। तो चलिए फटाफट से इस रेसिपी को शुरू करते हैं। लेकिन चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की recipes मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। तो kadhai paneer को बनाने के लिए यहाँ पर हमने शिमला मिर्च पहले से काट के रखा हुआ है और बीज निकाल दें और इस तरह से छोटे टुकड़े में कट कर लें। प्याज को देखिए ऐसे चार टुकड़े में करना है और फिर इसके बाद इसके हम इस तरह से अलग कर लेंगे। इस तरह से सारे पेटल्स इसके हम अलग कर लेंगे। और चलिए इसको हम साइड में रखते हैं। और टमाटर को देखिए इस तरह से हमें लेना है और बीच वाला बीज का पोर्शन छोड़ के चारों तरफ से इसको हमको इस तरह से कट कर लेना है। और बीच वाला जो पोर्शन है इसे भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, इसकी ग्रेवी बनाने में ये यूज़ हो जाएगी। तो चलिए प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर हमने स्क्वायर शेप में कट करके रेडी कर लिया है। इसे हम साइड में रखते हैं। जो टमाटर का बीच वाला पोर्शन बच गया था उसे भी हम इस तरह से कट कर लेंगे और साथ में एक टमाटर और इसमें हमने कट करके रखा है जो कि हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे। तो देखिए ये कट कर लिया हमने इसको। इसे साइड में रखते हैं और kadhai paneer का मसाला तैयार कर लेते हैं। बिल्कुल बेसिक से मसाले हैं जो आपके घर में अवेलेबल होंगे। आधा चम्मच डालेंगे सौंफ, एक चम्मच डालेंगे इसमें धनिया। तो देखिए ये साबुत वाला धनिया है। डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा और साथ में इसमें जाएगा दो नॉर्मल रेड चिली है और दो यहाँ पे कश्मीरी रेड चिली डाल रहे हैं। आपके पास अगर नहीं है तो कोई एक भी चलेगा इसमें। और आठ से दस यहाँ पे काली मिर्च के दाने। इसे हम हल्की आंच पे इस तरह से रोस्ट कर लेंगे। इसे आप जब भी बनाएं तो kadhai paneer का मसाला इंस्टेंट बना के यूज़ करें तो ही इसका फ्रेश फ्लेवर आता है इसके अंदर में और तभी ये अच्छा लगता है। इमामदस्ते में डाल के इसको हमको दरदरा कूटना है। अगर आपके पास इमामदस्ता नहीं है तो आप मिक्सर में ही चला लें, लेकिन इसको बस इतना ध्यान रखें कि थोड़ा दरदरा कूटना है आपको, तो बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इस तरह का होना चाहिए। तो चलिए इसे भी हम साइड में रखते हैं और चलिए फटाफट से हम इसकी ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। ग्रेवी तैयार करने के लिए इसे हम घी में बनाएंगे। आप यहाँ पे चाहें तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। घी गर्म हो गया है, आधा चम्मच इसमें ज़ीरा डाल दिया है। देखिए ज़ीरा चटक गया है। इसमें हम डालेंगे डेढ़ मीडियम साइज़ का प्याज था मेरे पास, उसे डाल दिया है कट करके। अब इसको हम जब तक लाइट ब्राउन कलर नहीं हो जाए तब तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ प्याज का कलर लाइट ब्राउन हो गया है। इसमें हम एक चम्मच डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। डाल के इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि अदरक लहसुन भी अच्छे से पक नहीं जाता है। साथ में इसमें हम ऐड करेंगे जो हम टमाटर कट करके रखा था उसे, और यहाँ पर है दो हरी मिर्च, इसे भी हमने बारीक काट रखा है, इसे भी हम डाल देंगे इसके अंदर में। उसके बाद इस टमाटर को हमको अच्छे से पकाना है।
थोड़ा सा स्टर किया है, इसमें हम थोड़े से डालेंगे पानी और ढक्कन को लगाएँगे और लगा के बिल्कुल अच्छा सा सॉफ्ट होने तक टमाटर को हमको पकाना है। तो यहाँ लो टू मीडियम ही हीट पे ही इसको हम पकाएँगे। चलिए इस स्टेज पे हम ऐड कर देते हैं इसमें मसाले। तो स्वाद के अनुसार नमक डाला है, साथ में इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, साथ ही डालेंगे इसमें थोड़ी सी हल्दी। तो क्वार्टर टीस्पून के करीब डाला है इसमें हल्दी। और जो मसाला भी हमने रेडी किया था, कढ़ाई मसाला, उसे हम इसका भर के दो चम्मच डाल देंगे। तो यहाँ पे आप जितना स्पाइस पसंद करते हैं उसके हिसाब से डालें। तो kadhai paneer में थोड़ा सा मसाला ज़्यादा की तरफ ही रखें तो अच्छा बन के तैयार होता है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और पानी थोड़ा सा और डालेंगे इसमें और डाल के हम ढक्कन लगा के बिल्कुल टमाटर जब तक अच्छे से नहीं गल जाता है तब तक पकाएंगे। तो चलिए जब तक ग्रेवी हमारी बन रही है इधर हम वेजीज़ को अच्छे से सौटे कर लेते हैं। एक लोहे की कढ़ाई ली है, खूब अच्छा गर्म करना है कढ़ाई को और उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और डाल के इसको हम चारों तरफ से इस तरह से ग्रीस कर लेंगे। ध्यान रहे बहुत तेज़ गरम इसमें ही आप इसको डालें। प्याज को डाल देंगे जो हमने कट करके रखा था, साथ में डाल देंगे हम शिमला मिर्च और इसी के साथ हम डाल देंगे टमाटर को भी और डाल के इसे हम बिल्कुल तेज़ आंच में स्टर फ्राई करना है। इसी से इसका क्रंच बना रहेगा और जो ये तेज़ आंच में फ्राई होगी इससे वेजीज खाने में बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो देखिए डालते ही इसके ऊपर जो है थोड़ा सा कलर चढ़ने लगा है, तो ऐसे ही आपको फ्राई करना है। इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे नमक और जो कढ़ाई मसाला हमने बनाया था उसका हम एक चम्मच डाल देंगे इसके ऊपर में। डाल के इसे अच्छे से सौटे करेंगे। तो देखिए इसको आपको तेज़ आंच पे ही करना है। तो ये वेजीज भी हमारी अच्छे से सौटे हो गई हैं। इसी में हम ऐड कर देंगे पनीर। तो 200 ग्राम के करीब पनीर था, इसे क्यूब्स में कट कर रखा है। इसे भी तेज़ आंच पे ही डाल के बस हमें 30 सेकेंड्स के लिए आप फ्राई कर लें इसे। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ रहा है इसका। तो चलिए वेजेस हमारे और पनीर भी अच्छे से इसमें फ्राई हो गई है। ग्रेवी भी हमारी बिल्कुल रेडी है। तो ग्रेवी को हम डाल देंगे इसके ऊपर में। ग्रेवी आप जितनी अच्छी तरह से भून के बनाएंगे उतना ही अच्छा kadhai paneer बनेगा। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा कढ़ाई मसाला जो बना के रखा था, तो और साथ में डालेंगे इसमें हम थोड़ा सा कसूरी मेथी। तो ये कढ़ाई मसाला अभी जो डालेंगे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा इस सब्ज़ी के अंदर में। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इसमें हम ऐड करेंगे ढेर सारा धनिया की पत्ती।
तो सारी सब्ज़ियाँ पनीर वगैरह सब कुछ पका हुआ है, बस एक मिनट के लिए इसे हम ढक करके रखेंगे।
साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक। साथ ही इसमें हम डालेंगे फ्रेश क्रीम। तो फ्रेश क्रीम डालने से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इसका। और जो ये टमाटर का खट्टापन है, ये थोड़ा सा बैलेंस हो जाता है। यहाँ पे अगर फ्रेश क्रीम नहीं है तो घर की जमी हुई जो दूध की मलाई होती है, उसे भी आप फेंट करके अच्छे से यूज़ कर सकते हैं।
बारीक कटे हुए अदरक से गार्निश करेंगे।
kadhai paneer बिल्कुल बनकर तैयार है। गर्मा गर्म नान, रोटी या पराठे के साथ या फिर ज़ीरा राइस के साथ इसे सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए, उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी अगर पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये कम्प्लीटली फ्री है। अगली बार फिर मुलाकात होगी इसी जैसे कुछ और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।